धौलपुर में मार्च के महीने में ही मई जून जैसी गर्मी की शुरुआत हो चुकी है। आसमान से सूरज से शोले निकल रहे हैं। तेज तपन और गर्मी ने आमजन के साथ पशु पक्षी और वन्य जीवों का जनजीवन भी प्रभावित कर दिया है। सुबह दस बजे से ही तेज तपन की शुरुआत हो जाती है, जिससे बाजार और सड़कों पर सन्नाटा पसर रहा है। रविवार को ज़िले में न्यूनतम तापमान 20 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया तथा अधिकतम तापमान 40 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है। मार्च के महीने में ही धौलपुर का तापमान 40 डिग्री सेल्सियस तक पहुँच गया है। मौसम विभाग ने चेतावनी दी है कि 30 मार्च के बाद से 20 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से गर्म हवाएँ चलने की संभावनाएँ हैं। गर्मी से निजात पाने के लिए लोग शीतल पेय पदार्थों का प्रयोग कर रहे हैं। गर्मी की शुरुआत होने पर कूलर, पंखे और एसी की बिक्री शुरू हो चुकी है।
मेरा नाम केदार है। क्या साल गर्मी आ चुकी है, गर्मी मार्च के महीने में। हमारी दुकानदारी सही चल रही है, ज़्यादा ग्राहक आ रहे हैं।
इस बार मार्च के महीने में बहुत अधिक गर्मी पड़ रही है। जैसे घर से निकल रहे हैं तो पूरा शरीर ढक के निकल रहे हैं और जैसे कि गर्मी में गन्ने का जूस, मौसम्मी का जूस, लस्सी ये।
रविवार को पंचायत समिति सभागार बसेड़ी में राज्य अनुसूचित जाति आयोग अध्यक्ष एवं बसेड़ी विधायक खिलाड़ीलाल बैरवा ने जन सुनवाई कर आमजन की समस्याओं को सुना। जन सुनवाई में विद्युत निगम की समस्याओं पर नाराज़गी जताते हुए पूर्व प्रधान उदयभान सिंह गुर्जर ने बताया कि विद्युत निगम के अधिकारियों की गलत नीतियों के कारण प्रदेश के उपभोक्ता परेशान हैं, जबकि उत्तर प्रदेश के किसान अवैध तंत्र खड़ा कर बिजली चोरी कर सिंचाई कर रहे हैं। पूर्व प्रधान की शिकायत सुनकर बसेड़ी विधायक ने नाराज़गी जताते हुए विद्युत निगम के अधिकारियों से स्पष्टीकरण मांगा। विद्युत निगम के ऐसी बी एल वर्मा ने विधायक को बताया कि बसेड़ी के किसानों ने जिला के अंतिम छोर तक एग्रीकल्चर कनेक्शन ले रखे हैं। किसानों की मिली भगत से ही अवैध तंत्र खड़ा कर बिजली चोरी को अंजाम दिया जा रहा है। मामला पहली बार संज्ञान में आया है। बिजली चोरी रोकने के लिए विभाग स्तर पर प्रयास किए जाएँगे। बसेड़ी विधायक ने विद्युत निगम के अधिकारियों को उत्तर प्रदेश के किसानों के खिलाफ उचित कार्रवाई करने एवं लोगों की समस्याओं पर ध्यान आकर्षित करते हुए झूलती विद्युत केबल को दुरुस्त करने के निर्देश दिए। जनसुनवाई में शहर के मुख्य रास्तों पर अतिक्रमण का मुद्दा भी लोगों ने विधायक बैरवा के सामने रखा, जिस पर बैरवा ने नगरपालिका ईओ गिरिराज सिंह को शहर की सड़कों को अतिक्रमण हटाने के निर्देश दिए। इसके साथ ही नोनेरा गाँव में जेजेएम योजना के तहत पानी की टंकी की आधारशिला भी रखी। पति पत्नी के बीच तीन साल से चल रहे झगड़े को लेकर एक चौदह साल के मासूम का बचपन टूटने के कगार पर है। शनिवार को बाल कल्याण समिति के समक्ष पहुँचे चौदह साल के मासूम ने उसे बाल श्रम से निकालने की गुहार लगाई। बाल कल्याण समिति के सदस्य गिरीश गुर्जर ने जब मासूम से बात की तो कई चौंकाने वाले खुलासे हुए। मामला धौलपुर शहर का है, जहाँ एक पति पत्नी के बीच तीन साल से तनाव चल रहा है। तनाव के चलते पत्नी पति पर शराब पीने का आरोप लगाते हुए अपने चौदह साल के बच्चों को लेकर अलग हो गई, जहाँ मासूम के पालन पोषण के लिए उसने दूसरी शादी कर ली। दूसरी शादी करने के बाद मासूम के सौतेले पिता ने उसे सगी माँ के साथ मिलकर बाल श्रम के दलदल में धकेल दिया।
मासूम द्वारा दिए गए बयान में बताया गया है कि उसके सौतेले पिता और सगी मां ने उसे हलवाई की दुकान पर तीन माह पूर्व काम करने के लिए लगा दिया था। पढ़ाई करने की बात कहने पर मासूम के साथ सौतेले पिता द्वारा मारपीट की जाती थी। हलवाई की दुकान पर काम करते वक्त शुक्रवार को मासूम दुकान से अपने जैविक पिता के पास पहुँच गया। जैसी सगी मां के मासूम के पहले पिता के पास पहुँचने की खबर मिली तो उसकी सगी मां ने पहले पिता के खिलाफ मासूम को जबरन अपने साथ रखने की शिकायत सदर थाना पुलिस को दे दी। जिस शिकायत के बाद सदर थाना पुलिस ने बाल कल्याण समिति से संपर्क किया। बाल कल्याण समिति के सदस्य गिरीश गुर्जर ने बताया कि पूरे मामले में माँ बाप के झगड़े में बच्चे का बचपन घुटता हुआ नजर आने पर उसके सर्वोत्तम हित को ध्यान में रखते हुए मासूम को उसके पहले पिता के सुपुर्द किया गया है। बसी नवाब कस्बे में रविवार को पाँच दिवसीय कंस मेले का मुख्य अतिथि पूर्व प्रधान प्रतिनिधि रामेश कुशवाहा एवं सरपंच बंटी सोनी ने फीता काटकर विधिवत शुभारंभ किया। कोरोना काल के दो वर्ष बाद मेले का आज आगाज होते ही लोगों में काफी उत्साह देखने को मिला है। मेले के उद्घाटन समारोह के दौरान पंडित राजेंद्र पाराशर की ओर से मंत्रोच्चारण के साथ पूजा अर्चना कराते हुए विधिवत शुभारंभ कराया गया। इस बीच जिला पुलिस उपाधीक्षक सैंपू विजय कुमार, नायब तहसीलदार राकेश गिरी सहित अलग अलग दो थानों के पुलिस अधिकारी मौजूद रहे। मेला कमेटी की ओर से करीब एक दर्जन भगवान स्वरूप सुंदर झांकियां सजाई गईं, जिनकी कस्बे के मुख्य मार्गों से होकर परिक्रमा कराई गई है। कंस वध कार्यक्रम के लिए करीब 20 फीट ऊंचा कंस का पुतला बनाया गया। कस्बे के कारीगर वकील अहमद के द्वारा कंस का पुतला तैयार किया गया, जिसका झांकियों की परिक्रमा कराने के बाद कंस वध कार्यक्रम आयोजित हुआ, जिसमें कस्बे वासियों ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। मेला कमेटी के अध्यक्ष महेश त्यागी व ग्राम पंचायत सरपंच बंटी सोनी ने जानकारी देते हुए बताया कि कल सोमवार को मेले के बीच विराट दंगल का आयोजन होगा और शाम को मेले में कवि सम्मेलन का आयोजन किया जाएगा। धौलपुर के मनिया थाना क्षेत्र में अंतर्राज्यीय जुआ चलाने की शिकायत पर साइबर टीम ने डीएसटी टीम के साथ मिलकर छापेमारी की। पुलिस ने मनिया कस्बे के लाडमपुर गाँव से खेतों में चल रहे जुए के अड्डे पर छापा मारकर 24 जुआरियों को गिरफ्तार किया है। साथ ही उनसे तीन लाख पैंसठ हजार एक सौ पचपन रुपए नकदी बरामद की है। पुलिस ने मौके से छह बाइक भी जब्त की हैं। पुलिस अधीक्षक शिवराज मीणा ने बताया कि कई दिनों से मनिया इलाके के खेतों में जुआ चलाए जाने की शिकायत मिल रही थी, लेकिन पुलिस को लोकेशन नहीं मिल पा रही थी। पुलिस को मुखबिर ने जुए में जाने वाले लोगों के नंबर दिए। इसके बाद साइबर टीम ने नंबरों के आधार पर लोकेशन ट्रेस की। लोकेशन ट्रेस हो जाने के बाद साइबर सेल प्रभारी विजय मीणा और डीएसटी टीम प्रभारी हीरालाल के निर्देशन में लाडमपुरा गाँव पहुँची, जहाँ खेतों में जुआ खेला जा रहा था। जुआरियों को पुलिस आने की भनक लगने पर वो भागने लगे, लेकिन पुलिस ने घेराबंदी कर जुआरियों को धर दबोचा। पुलिस ने बताया कि पकड़े गए जुआरियों में धौलपुर के अलावा मध्य प्रदेश एवं उत्तर प्रदेश के लोग शामिल रहे। सैंपू में रविवार को जिला परिषद सीईओ चेतन चौहान ने बाजार में पहुंचकर सफाई व पेयजल व्यवस्था का जायजा लिया। कस्बे के मुख्य तराई के अलावा बसेड़ी मार्ग तहसील के निकट बाजार में सड़कों पर प्रतिदिन होने वाली साफ सफाई की व्यवस्था का जायजा लिया।
जहाँ लोगों ने बताया कि कई दिनों बाद बाज़ार में साफ़ सफ़ाई होने से बड़ी राहत मिली है। वहीं सीओ चौहान ने सार्वजनिक स्थानों पर लगे हेडपंपों के खराब होने की भी जानकारी ली। इस दरमियान उस्मानी समाज के जिला अध्यक्ष अकबर खान ने सीओ चौहान को बसेड़ी मार्ग पर लगे इकलौते हेडपंप के खराब होने की शिकायत की, जिस पर सीओ ने तत्काल पीएचडी विभाग के अधिकारियों को समस्या से अवगत कराते हुए समाधान कराने के निर्देश दिए। सीओ चौहान ने सार्वजनिक स्थान पर लगे अन्य हेडपंपों की स्थिति के बारे में भी जानकारी जुटाई और उन्होंने कहा कि गर्मियों के सीज़न में लोगों को पानी की समस्या नहीं हो, इसके लिए खराब पड़े हेडपंपों के बारे में शिकायत मिलने पर समस्या का शीघ्र समाधान कराया जाएगा। आपको बता दें कि जिला परिषद सीओ के द्वारा पंचायत समिति में की गई जन सुनवाई के दौरान साफ़ सफ़ाई, रोड लाइट, पानी आदि का मुद्दा गरमाया था, जिस पर जिला परिषद सीओ सख्त दिखे थे। सदर थाना क्षेत्र के पचगांव स्थित नवनिर्मित गैस प्लांट में टीन गिरने से हादसा हो गया। टीन के गिरने से उसके नीचे बैठे मजदूरों के तीन बच्चे और दो मजदूर घायल हो गए। हादसे के बाद प्लांट पर मौजूद लोगों की मदद से घायल मजदूरों और उनके बच्चों को जिला अस्पताल में भर्ती कराया। टीन गिरने से मजदूर कमल किशोर पुत्र लालू उम्र 28 वर्ष निवासी पन्ना, मध्य प्रदेश ने बताया कि
सर हम लोग खाने खाने के लिए बैठे थे तो अचानक तूफ़ान उठा। तो तूफ़ान वो ऐसा उठा कि मतलब टीन गिर गए। हम लोग सारे दब गए टीन तले।
बसेड़ी विधायक एवं अध्यक्ष राजस्थान अनुसूचित जाति आयोग खिलाड़ीलाल बैरवा से संत गाड़गे रजक समाज सेवा समिति के पदाधिकारियों ने शिष्टाचार भेंट कर उनका धौलपुर सर्किट हाउस में स्वागत कर उन्हें अध्यक्ष बनने की बधाई दी। साथ ही रजक समाज के विकास को लेकर कई मुद्दों पर चर्चा की गई। इस दौरान विधायक बैरवा ने कहा कि रजक समाज के लिए मैं हमेशा तत्पर तैयार रहूँगा। मेरे पास आपके माध्यम से जो भी सूचना रजक समाज से संबंधित आएगी, उनको पूरा कराने का प्रयास किया जाएगा। समिति के सचिव सचिन सेठवाल ने कहा कि दलित समाज पर हो रहे अत्याचारों के खिलाफ कोई आवाज़ उठाने को तैयार नहीं है। ऐसे में कई मामले हैं जिनमें आज तक कोई सुनवाई नहीं हो पाई है। इस मौके पर समिति के अध्यक्ष अरविंद अटारिया, कोषाध्यक्ष सहदेव कसोटिया, संरक्षक प्रहलाद दिवाकर, उप सचिव नरेश दिवाकर, कार्यक्रम प्रभारी ब्रजमोहन सहित बड़ी संख्या में रजक समाज के लोग मौजूद रहे। सैंपऊ के रजौरा खुर्द के समीप नेशनल हाईवे 123 पर दो बाइकों की भिड़ंत में बाइक चालक दो व्यक्ति गंभीर रूप से घायल हो गए। घायलों को नेशनल हाईवे एंबुलेंस के द्वारा पायलट धर्मेंद्र चौधरी तथा ईएमटी संजय शर्मा की मदद से उपखंड मुख्यालय स्थित राजकीय हॉस्पिटल में ले जाकर भर्ती कराया गया।